यह वीडियो केवल दर्शकों को शिक्षित करने के लिए बनाया गया है, न कि कोई गैर कानूनी या अवैध क्रियाकलापों को दिखाने या सिखाने के लिए। हम अपने चैनल पर कोई भी ऐसी क्रियाकलापों को बढ़ावा नहीं देते हैं जिससे किसी व्यक्ति विशेष, संस्था, संघ या समुदाय को शारीरिक, मानसिक या धन संपत्ति का नुकसान हो। अतः दर्शकों से निवेदन है कि आप लोग वीडियो के किसी भी भाग का गलत तरीके से इस्तेमाल न करें। धन्यवाद।
सर होस्ट अजय यादव और आप देख रहे हैं टेक सपोर्ट चैनल का जो टॉपिक आपने थंबनेल टाइटल में देखा जी, आपने सही गेस किया, जो टॉपिक है Asli Charger Ki Pehchan Kaise Karen, यानी कोई भी चार्जर फेक है तो आप चुटकी में कैसे पता कर सकते हैं कि यह चार्जर फेक है। हंड्रेड परसेंट जो वीडियो बता रहा हूँ, छोटा सा वीडियो है, ज़्यादा बकवास नहीं होगा। और एक साइंटिफिक सॉल्यूशन के साथ में बताऊंगा आप लोगों को कि कैसे आप पहचानेंगे। कुछ लोग यूट्यूब में ऐसे वीडियोस बना रहे हैं जिसे बता रहे हैं सिर्फ ये ये कलर देखना है तो ये आइकन देखना है, ये ये ठीक नहीं है, ये छोटा ये बड़ा, इससे पहचानना। जी नहीं, इससे नहीं पहचानना है। आपको मैं जेन्युइन तरीका बताऊंगा। क्यों? क्योंकि मैं खुद एक मोबाइल रिपेयरिंग शॉप ओपन किया हूं, मैं मोबाइल रिपेयरिंग जानता हूं और मुझे अच्छी तरह पता है कि फेक चार्जर और Real charger में क्या डिफरेंस होता है, कैसे जेन्युइनली पहचानना है, उसी का ट्रिक बताऊँगा। एक एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ उसमें आपको काम पड़ेगा। जब भी आप कोई चार्जर खरीदने जाएंगे या जब भी कोई चार्जर आपके पास आएगा तो आप कैसे उस ऐप के मदद से पता करेंगे कि वो Real charger है, कंपनी का चार्जर है कि fake charger है। तो ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे, आपको वीडियो देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में जाना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और कैसे यूज करना है उस ऐप को बताते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक चार्जर का फ़ोटो खींच के रखा है, मैं आपको दिखा दूं। सबसे पहले देखिए ये फ़ोटो है, ये आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा मैं जूम करके दिखाऊँ आपको। ये यहाँ पे मैंने एक चार्जर खरीदा है, यहाँ दिखा रहा है रियलमी लिखा हुआ है, कुछ मॉडल नंबर दिया हुआ है, बहुत कुछ यहाँ पे दिखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। तो ऐसा देखने में लगेगा कि रियल है, है ना। और हम लोग सिंपली देख के नहीं बता सकते कि रियल है कि फेक है। ये मेरे हाथ का फ़ोटो है, मैंने खुद से खरीदा है और मैंने इसका फ़ोटो भी खींचा है ताकि आप लोगों को दिखा सके, क्योंकि ये स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है इसलिए मैं चार्जर को नहीं दिखा पाऊँगा, इसलिए चार्जर का मैंने फ़ोटो खींच लिया है और मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि ये रियल है कि फ़ेक है। लाइव आपके सामने टेस्ट करेंगे और आपके सामने दिखाएंगे भी एप्लीकेशन की मदद से आप कैसे जान पाएंगे ये रियल है कि फ़ेक है, कहाँ क्या करना कैसे करना, देखते हैं। तो सबसे पहले इस चार्जर में देख लेते हैं, पहले चार्जर में जो चीज़ है वो देखते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि कैसे हम चेक करेंगे। और ये देखना चार्जर में चीज़, तीन चीज़ आपको देखना ज़रूरी है। ये तीन चीज़ अगर चार्जर में नहीं मिल रहा है तो पहले ही आपको समझ जाना चाहिए चार्जर फेक है। अगर तीनों चीज़ मिल रहा है आपको इस चार्जर में दिखाई दे रहा है, उसके बाद अगला स्टेप आप एप्लीकेशन में क्या करेंगे वो मैं आपको समझा दूंगा। अभी देखते हैं तो तीन चीज़ क्या-क्या समझाते हैं आपको। इस तीन चीज़ कोई भी चार्जर जब आप परचेस करेंगे तो तीन चीज़ आपको दिखाई देना चाहिए। आ, एक तो ब्रांड का नाम तो छोड़ दीजिए, ये तो किसी भी चार्जर में लिख देगा, कोई भी सैमसंग हो, नोकिया हो, रियलमी लिख देता है, किसी भी चार्जर में लिख देता है, चाहे वो फेक है चाहे रियल हो। तो ब्रांड का नाम हम कंसिडर नहीं करेंगे। यहाँ पे देखा है रियलमी का, तो आपको देखिए यहाँ पे ये आइकन दिखाई दे रहा है स्क्वायर टाइप में, मैंने इसको मार्क किया है। स्क्वायर टाइप में दो स्क्वायर बना हुआ है ब्लैक कलर का, ये एक निशान बना हुआ रहेगा, प्लस ये एक आठ जैसा निशान बना हुआ रहेगा, प्लस ये एक होम का निशान बनेगा। ये तीन चीज़, ये तीन निशान आपको देखना है। ब्रांड का नाम नहीं देखना है क्योंकि ब्रांड का नाम कोई भी छाप सकता है, ठीक है। लेकिन ये तीन निशान आपको ध्यान से देखना है। जो पहला स्क्वायर बना हुआ है, नीचे में बीच वाला में आर बना हुआ है और उसके लास्ट में होम बना हुआ है। ये अब समझाते हैं इसका मतलब क्या है, फिर आपको समझाएंगे, लाइव टेस्ट करके दिखाते हैं कि कैसे इसको समझेंगे कि फेक है ये चार्जर कि रियल है, ठीक है। क्योंकि आपको अच्छी तरह पता है कि fake charger से क्या क्या प्रॉब्लम होता है। कभी ब्लास्ट हो सकता है, फ़ोन का परफॉर्मेंस प्रॉब्लम हो सकता है, आपका बैटरी का परफॉर्मेंस स्लो हो जाएगा, आस्ते आस्ते बैकअप ख़राब हो जाएगा, है ना। तो इससे बचने के लिए आपको हमेशा रियल चार्जर यूज़ करना है। और इसमें समझते हैं कि Real charger कैसे पहचानते हैं। तो सबसे पहले इस आइकन को समझते हैं, जो तीन आइकन आपको दिखाई दे रहा है उस तीनों आइकन को समझेंगे, ठीक है। तो आपको समझा देते हैं। जो पहला आइकन आपको स्क्वायर टाइप में यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है, ये जो पहला आइकन है, इसका मदद मतलब ये है कि आपको इस चार्जर से करंट नहीं लगने वाला है, ठीक है। आप चार्ज लगाते हैं, चार्जर का जो तार होता है जिसको केबल बोलते हैं, केबल का दूसरा साइड टच करेंगे तो आपको करंट नहीं लगेगा, इसका मतलब ये होता है। क्लियर। सेकेंड जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है होम आइकन, होम आइकन का मतलब यह है कि इस चार्जर को होम वाले जो करंट आता है बिजली 240 वोल्ट 230 वोल्ट का आता है, उसी में यूज करना है। कोई इंडस्ट्रियल जो होते हैं बहुत ज़्यादा वोल्ट वाले सेक्शन वाले में नहीं लगाना है इसको, नहीं तो ये ब्लास्ट हो सकता है या परफॉर्मेंस ख़राब हो सकता है, इसका मतलब ये है। और तीसरा जो आइकन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा आठ जैसा बना हुआ है इस टाइप का आइकन, इसका मतलब ये है कि कंपनी के द्वारा बनाया गया है और रजिस्टर्ड है, और साथ में यहाँ पे एक नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा फ्रेश से आपको दिखाऊं, यहाँ पे एक नंबर है और जूम करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए R hyphen nine three zero one double zero two two लिखा हुआ है। ये एक नंबर है। अगर ये रियल में होगा, अगर रियल ब्रांड का है, कंपनी का ओरिजिनल चार्जर है, तो इस नंबर को जब मैं उस एप्लीकेशन में डालूंगा तो इस चार्जर का पूरा डिटेल आना चाहिए। अगर इसका डिटेल नहीं आता है तो आप समझ लीजिएगा fake charger है। तो मैंने इस नंबर को कॉपी करके रखा है, ठीक है। थोड़ा सा जूम करके दिखा दूँ एक बार, इस नंबर को देख लीजिए ध्यान से, nine three zero one double zero double two है, ठीक है। नंबर को मैंने कॉपी करके रखा है, इसको पहले कॉपी का इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। ये नंबर है वाला, उस चार्जर का जो आर से था, कॉपी करते हैं, राइट। अब यहाँ पे वो एप्लीकेशन पे आते हैं, जो एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इस इसी एप्लीकेशन को लोग डाउनलोड कर लेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आराम से। और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत से सारे चीज़ आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, लेकिन वीडियो लंबा नहीं करूँगा मैं, सिंपल एक ही चीज़ दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे ये वाला जो उल्टा आठ जैसा जो दिखाई दे रहा था वहाँ पे, वही आइकन यहाँ पर ही बना है ब्लू और रेड कलर में। आपको जस्ट इसी में क्लिक करना है, क्लियर। क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन देगा, एक तो स्कैन करके पता कर लीजिए या फिर उस नंबर को डाल के। तो स्कैन का मतलब हो गया कि क्यू आर कोड उसमें दिया हुआ, उस फोटो में आपने देखा होगा, वहाँ पे नीचे में दिया हुआ था क्यू आर कोड, उसमें दिया था, वो स्कैन कर सकते हैं। लेकिन हम नंबर डालेंगे तो नंबर वाला अपने सेक्शन में क्लिक करेंगे, जो नंबर हमने कॉपी किया था यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपको छोटा सा एक आइकन दिखाई देगा गो, यहाँ पे देखिए गो में क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे नेट ऑन है, सब कुछ आ गया है इसका डिटेल्स। और जो मैंने यहाँ पे कॉपी किया था, पेस्ट किया था, यहाँ पे देखिए उसके रियलमी ब्रांड का असली नाम है। इसका एक्सपायरी डेट भी आपको दिखा रहा है सात ग्यारह दो हज़ार पच्चीस, वैलिड अप टू दो हज़ार पच्चीस तक ये वैलिड रहेगा, सात ग्यारह तक, ठीक है। उसके बाद ये चार्जर एक्सपायरी हो जाएगा, फिर इसका कोई गारंटी नहीं रहेगा, चार्जर ब्लास्ट भी हो जाएगा तो आप कंपनी पे क्लेम नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डेट ऑलरेडी दे दिया, एक्सपायरी डेट। तो इसके बाद इसको नहीं परचेस करना है या यूज नहीं करना है, क्लियर। उसका पूरा डिटेल यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या मॉडल नंबर है, क्या स्टैंडर्ड नंबर है, क्या प्रोडक्ट का आईडी है, क्या कैटेगरी है, कौन सा कंट्री है, ठीक है। मैन्युफैक्चरर का नाम भी दे दिया है, ब्रांड का नाम भी दे दिया है। स्टेटस में क्या दिखाई दे रहा है, ऑपरेटिव। इसका मतलब जब ये बिक्री हुआ है तो कंपनी को ऑलरेडी पता चल गया कि ये बिका हुआ है। क्यों क्यों बिका हुआ है? ऑपरेटिव का मतलब ये हुआ है, ध्यान से समझिएगा चीज़, कि मैंने मोबाइल के साथ इस चार्जर को परचेस किया है, यानी कंपनी को ऑलरेडी पता है कि मोबाइल बिका मतलब कंपनी भी बिका, मतलब चार्जर भी बिका हुआ है। क्यों, कैसे पता चला? क्योंकि मोबाइल में I M E I number होता है, ऑलरेडी वहाँ पे नोट कर दिया गया होगा, जिससे ये स्टेटस में डाल दिया गया कि ऑपरेटिव है, मतलब ऑपरेट चल रहा है, इसका काम चल रहा है, प्रोग्रेस में है, है ना, यूज हो रहा है इसका मतलब, ठीक है। तो इसको मैं अगर अलग से चार्जर खरीदा होता तो अगर ये कंपनी में स्टेटस नहीं डालता तो यहाँ पे ऑपरेटिव नहीं दिखाता। मतलब ये जो चार्जर है हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। जो मैं चार्जर को फिर से आपको फ़ोटो दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए ये चार्जर, और जो मैंने क्यू आर कोड का बात किया था, यहाँ पे देखिए क्यू आर कोड दिया था, यहाँ से आप क्यू आर कोड को स्कैन भी कर सकते हैं, क्लियर। तो ये चार्जर इसका मतलब हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है, असली है और ब्रांडेड है। इसका मतलब मेरा फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, डैमेज नहीं होगा और हंड्रेड परसेंट बैटरी बैकअप भी सही रहेगा। तो इस तरह से आप सिर्फ देख कर नहीं, जेन्युइनली यूज करके आप समझ सकते हैं कि कैसे हम लोग किसी फेक चार्जर और Real charger को पहचान सकते हैं। और ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे, वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद अपना अनलिमिटेड चार्जर को चेक करते रहिए। जब भी चार्जर्स परचेस, चार्जर को परचेस करना है, ख़रीदना है, तो आप इस एप्लीकेशन को अपने साथ में रखिए, संग संग मार के देखिए ये आ रहा है कि नहीं। नहीं आए तो fake charger नहीं खरीदना है, क्लियर। वीडियो पसंद है तो वीडियो लाइक करना, चैनल पसंद सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, धन्यवाद।